असलाम अलेकुम। कैसे हैं आप सब। भई मैं तो घर आ गया ताके बाकी की रिटर्न अराम से बैठ कर फाइल करूँ। अब हमने अपने असासों यानी एसेट्स के बारे में डीटेल्स डालनी हैं। तो चलें अपना सेव किया हुआ फॉर्म उसी तरह ओपन करते हैं। आइरिस में लॉग इन करके ड्राफ्ट पे क्लिक किया फिर डेकलरेशन पर और फिर यहां सेंटर में अपने फॉर्म पे क्लिक करके एडिट के बटन पर। लें जी फॉर्म उपन हो गया। अब यहां लेफ्ट साइट पर वेल स्टेटमेंट पर क्लिक करना है। अब क्यूंके मैं पहली बार रिटर्न फाइल कर रहा हूं तो नेट एसेट्स के टैब पर जाना है। इसको क्लिक किया तो यह फॉर्म उपन होगा। पहले खाने में इंकम डेकलेड एस पर रिटर्न फाइल सब्जेक्ट टू नॉर्मल टैक्स डालनी है। तो वो है मेरी सैलरी इंकम जो पहले डाल चुका हूं। आसान काम करते हैं और सैलरी के टैब से जाकर कॉपी कर लेता हूं। और अब यहां पेस्ट। इसी तरह जो इंकम एक्जेम्ट है टैक्स से वो भी कॉपी और पेस्ट। अगर किसी ने कैश में या कोई प्रॉपर्टी वगेरा गिफ्ट की है तो उसकी अमाउंट यहां डालनी होगी। इसी तरह अगर कोई कार्ज लिया है तो वो लोन में। नेक्स्ट है अदर्ज का खाना यानि आपके नाम पे या आपकी मिल्कियत की जितनी भी चीजें हैं बैंक अकाउंट्स में जितना बैलन्स 30 जून 2019 तक शो हो रहा है वो भी अड़ करके टोटल यहां इंटर करना है। याद रखें ये रिटर्ण साल 2019 की है यानि यकम जुलाई 2018 से लेकर 30 जून 2019 तक 30 जून 2019 तक जितने भी आसेट्स आपके नाम पर हैं उनकी अमाउंट एंटर करनी है अगर आपने इसके बाद कोई प्रॉपर्टी वगेरा खरीदी है तो वो अगले साल की रिटर्ण में आएगी। अब है अखराजात की बारी पहले यूटिलिटीज में बिजली, गैस, पानी और टेलिफून के बिल्ट टोटल करके डाल दिये हाउस होल्ड एक्सपेंसेज में साल का जितना खर्चा अंदाजन हो जाता है वो टोटल एंटर किया फॉरिन ट्रावल अगर किया है तो वो खर और अदर्ज में और कोई खराजात हैं तो वो एंटर करने हैं जैसे रेंट, मेडिकल यानि डॉक्टर्स की फीज वगरा पर खर्चा और जगात दी है तो वो भी एड़ करके यहां अदर्ज में एंटर करती है एक बार फिर याद रखें ये सारे खराजात की तफसील यकम जुलाई 2018 से 30 जून 2019 तक की डालनी है अब नेट एसेट्स करंट यर यानि इस साल में आपके नाम पर जितने असासे हैं जैसे आपने उपर लिखे हैं वो दुबारा यहां लिखते हैं और पिछले साल जो नेट एसेट्स थे यानि यकम जुलाई 2018 से लेकर 30 जून 2019 तक जित हैं उनकी अमाउंट्स निकाल कर जितना बनता है वो पिछले साल के नेट एसेट्स हुए तो वो अमाउंट यहां एंटर करती अब कैलकुलेट पर क्लिक करते हैं यहां अन्रीकंसाइल्ड अमाउंट में 0 आना चाहिए अगर नहीं आ रहा तो इसका मतलब कोई खर्चा आप मिस कर रहे हैं क्योंके फिर रिटर्ण फाइल नहीं हो सकती एक दफा फिर से पूरी रिटर्ण को देख लें और तसली कर लें कि सब अमाउंट्स ठीक डाली हैं क्योंके सबमिट होने के बाद रिटर्ण चेंज नहीं हो सकती अगर मेरी तरह अन्रीकंसाइल्ड अमाउंट म क्लिक करें रेजिस्ट्रेशन के वक्त जो चार डिजिट्स का पिन कोड मिला था वो यहां एंटर करें और वेरिफाइब पिन पे क्लिक इसके बाद बस उपर सब्मिट का बटन क्लिक करना है लें जी मेरी टैक्स रिटर्न तो फाइल हो गई अब मैं फाइलर होने के फाइदे भी उठा सकता हूँ हाँ अगर आपकी कोई टैक्स अमाउंट एड्मिटिट टैक्स के खाने में आ रही है तो उसके लिए पेमेंट का भी आसान तरीका है उसके लिए आप देखें टैक्स पेमेंट की वीडियो मैं तो बन गया प्राउट पाकिस्तानी टैक्स फाइलर